दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा कि इंग्लिश ग्रामर में कौन से मॉडल का यूज कैसे किया जाता है। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा मॉडल वर्ब्स। सबसे पहले हम लोग टाइप्स डिस्कस करते हैं कि कौन सा मॉडल किस टाइप को बताता है। फिर मैं आपको बताऊंगा कि कौन से टाइप में कौन सा मॉडल वर्ब फिट बैठता है। इसके बाद एक एग्जाम्पल भी दूंगा। तो शुरू करते हैं हम लोग। सबसे पहला टाइप है एबिलिटी। एबिलिटी का मतलब होता है क्षमता बताना कि कोई इंसान किसी काम को कर सकता है, ये उसमें एबिलिटी है। दूसरा टाइप है परमिशन लेना, किसी से आज्ञा लेना। किसी काम को करने के लिए हमें किसी का अप्रूवल चाहिए हो तो हमें परमिशन वाले टाइप में मॉडल्स का यूज करना पड़ता है। तीसरा टाइप है एडवाइस, किसी को सलाह देने के लिए। चौथा टाइप है ऑब्लिगेशन। ऑब्लिगेशन का हिंदी में मतलब होता है किसी को बाध्य करना कि तुम्हें ये काम करना ही होगा, चाहे कानूनी रूप से या फिर कोई जोर देकर। जरूर करना होगा या जरूर करना चाहिए, तुम बंधे हुए हो इस काम को करने के लिए, ये ऑब्लिगेशन होता है। और आखिरी टाइप है पॉसिबिलिटी, यानी कि संभावना होना। बेसिकली इन पांच कामों के लिए ही मॉडल्स का यूज होता है ज्यादातर। अब दोस्तों देखिए, मैं आपको बताता हूं कि आप एबिलिटी के लिए कौन-कौन से मॉडल्स का यूज कर सकते हैं। तो इसमें दो मॉडल्स आते हैं, कैन और कुड. ये क्षमता बताने के लिए यूज किए जाते हैं। For example, I can lift this bucket, मैं इस बाल्टी को उठा सकता हूं। यहां पे जो can word use किया गया है ये एबिलिटी यानी कि क्षमता बताने के लिए यूज किया गया है। या फिर I could speak English in my school, यहां पे पास्ट में मेरी क्षमता बताने के लिए कुड का यूज किया गया है कि जब मैं स्कूल में था तब मैं इंग्लिश बोल सकता था। तो कैन और कुड वाली मॉडल वर्ब्स का यूज हम एबिलिटी बताने के लिए यानी क्षमता बताने के लिए करते हैं। नेक्स्ट, परमिशन लेने के लिए हम कौन-कौन सी मॉडल वर्ब्स का यूज करते हैं। तो इसमें कैन का भी यूज हो सकता है, कुड का भी यूज हो सकता है और मे का भी यूज हो सकता है। जैसे एग्जाम्पल दे के बताता हूं, जब भी हम स्कूल में होते हैं तो अपने टीचर से पूछते हैं मे आई कम इन, क्या मैं अंदर आ सकता हूं। यहां पे मे वर्ड का यूज किया गया है परमिशन लेने के लिए, तो मे यहां पर एक मॉडल वर्ब है। कैन का यूज भी हम परमिशन लेने के लिए कर सकते हैं, जैसे can I sit in that chair please, क्या मैं उस चेयर पर बैठ सकता हूं। या फिर could you please help me, क्या आप मेरी मदद करेंगे। तो यहां पे परमिशन लेने के लिए हम can, could और मे इन तीनों का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट टाइप है एडवाइस।
एडवाइस देने के लिए हम लोग शुड मॉडल वर्ब का यूज करते हैं, should, S H O U L D. जैसे you should visit your therapist frequently, यहाँ पे सलाह देने के लिए शुड वर्ड का यूज किया गया है। नेक्स्ट टाइप है ऑब्लिगेशन, यानी बाध्यता, तुम्हें ये काम करना ही होगा। ऐसी बात अगर हमें किसी को इंग्लिश में बोलनी हो तो हम कौन से मॉडल्स का यूज करते हैं? मस्ट और have to. जैसे for example, must watch this movie, इस मूवी को जरूर देखना, बहुत अच्छी है, इसको जरूर देखना। या फिर you have to take off your shoes before you get into the temple, तुम्हें मंदिर के अंदर जाने से पहले अपने जूते बाहर खोलने होंगे, ये बाध्यता है, खोलने ही होंगे। तो यहां पे हमने have to का यूज किया। नेक्स्ट टाइप है पॉसिबिलिटी, की संभावना है। संभावना के अंदर हम काफी सारे मॉडल वर्ब का यूज कर सकते हैं, जैसे माइट, मे, कुड और कैन. जैसे for example, it looks nice but it might be very expensive, ये देखने में तो अच्छी है लेकिन लगता है बहुत महंगी होगी, संभावना है कि ये बहुत महंगी होगी। तो यहाँ पे हमने माइट वर्ड का यूज किया संभावना जताने के लिए। या फिर Harish may be coming to see us tomorrow, Harish हो सकता है कल आए हमें देखने के लिए, संभावना है, मे बी, मे बी वर्ड का यूज हुआ यहाँ पर। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए कुछ हेल्पफुल साबित होगी दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।